तो आज इस वीडियो का हमारा काफी इंट्रस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें मैं आपको बताऊंगा जो दिल्ली उनिवर्स्टी के एड्मिशन हो रहे हैं जो की हो रहे हैं यूजी और पीजी कोर्शिस के लिए तो उसमें काफी स्टूडेंट्स के बहुत जादा डाउट्स और काफी कोश्टन होंगे तो वो डाउट्स और कोश्टन दिल्ली उनिवर्स्टी ने भी निकाले हैं अपने ओफिशल वेबसाइट पर अगर आप चाहें तो वहां से भी उसे पढ़ सकते हैं उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा बट काफी स्टूडेंट्स है जो ने वहां से भी समझ नहीं आ रहा तो आज मैं कुछ वहां से कोश्टन्स पिक अप करके लाया हूं और सारे तो नहीं आपको कुछ जो और एंट्रेंस बेस का जो फॉर्म है क्या वह एक ही है तो मैं आपको बता दूं हाँ वह एक ही फॉर्म है आपको कोई अलग से फॉर्म नहीं वरना जब आप फॉर्म भरेंगे वहां पर एक आपको टैब मेलेगा एंट्रेंस टैब अगर आप उसको option को yes कर देंगे तब आ आपने नो करा तो इसका मतलब आप सिर्म अपर एंट्रेंस लेना चाहरे या कहें रेजिस्ट्रेशन लेना चाहरे हैं अगर आपने फॉर्म अभी थक नहीं भरा और आपको फॉर्म कैसे बंढ़ना एंपों से अगर आपको यह नहीं पता तो मैंने एक इस पर वीडियो बन इस बार यह मिस्टेक थी डियो के फॉर्म में की इस बार उसे कोड्स सेलेक्ट करने को स्टूडेंट को आप्शन नहीं मिला तो यह भी आपका क्लियर हो जाएगा जब आपके 12th क्लास के रिजल्ट आ जाएगा जब आपको मार्शिट अपलोड करनी होगी तो उसमें ही लाएगा वहां पर डियो फिर एक गाइडलाइन जारी करेगा और उसमें आपको वह अपलोड कर देना है फिर उसके बाद जो नेक्स्ट कोशन है वह नेक्स्ट कोशन यहीं है कि बच्ची की पूछ रहे हैं काफी कि हमने एंट्रेंस बेस्ट के लिए अपलाई करना था पर अब प्रस्वड बनाना है रिजिस्ट्रेशन पॉर्टल पर ही वहां से दुबारा से आपको रिजिस्ट्रेशन करना है एंट्रेंस भी फिर भड़ देना है देन उसके बाद फीज पेमेंट करने के बाद आपका जो है वो पहले वाला फॉर्म कैंसिल हो जाएगा देन यह आपने नया फॉर्म भरा है उसे आपको प्रेंट करवाना है तो यह भी काफी में कोशन था फिर उसके बाद जो कोशन आ रहा है वह यहीं आ रहा है कि आपको बच्छे यह कह रहे है कि अभी तक हमारा 12th class के मार्क्षीट है वह अभी तक नहीं आई है तो हम कैसे उसे अपलोड करें या हम अभी रुकें या बाद में रिज्टर करें तो मैं आपको यह बता दूँ आपके जो 12th class के cbsc का रिजल्ट अभी नहीं आया उसमें आपको करना क्या है अवेटेड में लिखना है यानि जब आप रिज्ट्रेशन फॉर्म भरेंगे वहां पर अवेटेड ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद ही रही है तो जितना जल्दी हो सके आप उसे भढ़ दीजी फिर जो नेक्स्ट कोशन यह आ रहा है कि इस एनी रिजर्वेशन फॉर स्टूडेंट्स हुआ रेसिडेंस ओफ दिल्ली के रेसिडेंस है क्या उनके लिए कोई रिजर्वेशन है दिल्ली उनिवस्टी में तो मैं आपको क्लियर बता दूट कि कोई भी ऐसा रिजर्वेशन रिजर्वेशन सिफ कैटेग्री बाइज जर्णल ओवी सी सी स्ट सितनल अईसा कोई रिजर्वेशन नहीं है कि आप दि एलो से कोटा मिलेगा वो आपको IP University में मिलता है IP University में 85% जो है वो दिल्ली वालो का ही कोटा होता है देन उसके बाद जो next question है वो यही है कि दिल्ली में दिल्ली University में आपको जो marks calculate करने होते हैं वो best 4 या best 5 के basis पर mark select करने होते हैं तो आप वो best 4 subject के marks कैसे से निकालेंगे तो मैं आपको बता दूँ वो जो बुलेटेन दी है information की बुलेटेन of information वो डियू की site पर आपको मिल जाएगी वहां से आपको उससे आउनलोड कर लेना है उसके section number 2 में आपको इसके पूरी जानकारी दी गई है कि आपको कैसे best 4 या best 3 subject के marks calculate करने हैं देन उसके बाद question है आ रहा है एक और काफी जादा important question है यह भी कि what should the validity of my OBC certificate या कोई सभी आपका जाती प्रमान पत्री यानि cast certificate OBC SCST का अगर आपको पुराना है तो आप पुराना ही upload कर दें डियू ने यह clearly कह दिया है कि आप पुराना upload कर सकते हैं और जैसे ही आप पुराना upload करें उसी time आपको नए के लिए apply कर देना है जब आप नए के लिए apply कर देंगे वहां से साइबर कैफे से आपको एक receipt मिलेगी receipt मिलने के बाद आपको करना क्या है उस receipt को upload कर देना है डियू की site पे अगर आपका जो कहें हम काट certificate है वह अगर आपका admission या cut-off से पहले आ जाता है तो उसके बाद आपको उसे upload कर देना है अगर आपका नहीं आता तो आप पुराना ही upload कर सकते हैं उसके बाद जो next question है वो next question है how and when will the entrance exam based conducted यानि जो entrance based examination है वह आपके कैसे conduct होंगे और कब होंगे तो यह भी मैं आपको बता दूं कि आप जैसे आपको पता हिए कोविट 19 के वज़े से सारे exam अभी पोस्पॉर्ण हो चुके हैं तो अभी इसकी कोई official date या information डियू ने नहीं बताई है तो आप regularly क्या करें website साइड शेक करते रहिए नहीं तो आप मुझे भी follow कर लिजे Instagram पर link मैंने दे दिया है मैं वहाँ पर भी updates देता रहता हूं ओके देन उसके बाद question है how can I apply for admission of St. Stephen College and Jesus and Mary College तो मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूं मैं पुरानी वीडियो में भी काफी इसे detail में बताया था कि जो Jesus and Mary College है and St. Stephen College है उसमें आपको करना क्या होता है उसका admission process बिल्कुल दिल्ली University के admission प्रोसेस से अलग होता है उसमें आपको करना क्या है कि पहले तो आपको common form भरना है जो दिल्ली University का common form होता है उसके बाद ये जो दो college है Jesus and Mary and St. Stephen इनके official website पर जाके आप आपको उनका भी फॉर्म भरना है यानि आपको दो फॉर्म भरने एक डियू का फॉर्म और इनकी ओफिशल वेबसाइट का फॉर्म उके देन उसके बाद कोश्यन है हमारा जल्दी आप वीडियो खतम करते हैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लेंगे एक और कोश्यन है कि कैन आई अपलाई फॉर्म लेंगवेज कोर्सिस के लिए अपलाई कर सकते हैं ग्रेजवेशन के साथ-साथ तो मैं आपको बता दू आप कर सकते हैं जैसी आपका एडमिशन हो जाए आपको ओफिशल वेबसाइट से जाके वहाँ पर आप काफी फॉर्म लेंगवेज पढ़ाई जाती है उसका भी कोर्स चूस कर सकते हैं उसके लिए अलग से फीस पेमेंट करनी होती है वो आपकी एरली फीस में नहीं होता देन उसके बाद question यहीं आ रहा है कि entrance exam कब होंगे तो मैंने आपको बताया अभी तक कोई जो है detail अभी तक डियू ने नहीं दी है next question है what will the syllabus and pattern for entrance exam कि क्या syllabus या क्या pattern रहने वाला है entrance exam का तो मैं आपको next video इसके उपर ही बनाने वाला हूं कि डियू जैट का पूरे exam entrance syllabus यह सब क्या वीडियो में अगली वीडियो में बनाने वाला हूं तो यह थे हमारे कुछ doubts और कहें हम question अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कर दीजेगा channel को subscribe कर दीजेए and bell icon को press कर दीजेगा जिससे आपको latest update मिलते रहे और please guys support my channel and thanks for watching